सिराज के बाद बुमराह का छक्का, अफ्रीका हुई नेस्तनाबूद, वॉर्न भी छूटे पीछे। केपटाउन टेस्ट में पहली पारी में मोहम्मद सिराज का जादू चला था तो दूसरी पारी में जसप्रीत बुमराह की बारी थी। जसप्रीत बुमराह ने किसी टेस्ट मैच में नौवीं बार पाँच विकेट हॉल हासिल किया। बुमराह ने इकसठ रन देकर छह विकेट लिए। बुमराह की गेंदबाजी की बदौलत दूसरी पारी में अफ्रीकी टीम एक सौ छिहत्तर रनों पर आउट हो गई। टीम इंडिया को जीत के लिए उन्यासी रन चाहिए। वहीं बुमराह के केपटाउन की धरती पर अब कुल तीन टेस्ट में 18 विकेट हो गए हैं। इस तरह उन्होंने शेन वॉर्न 17 विकेट को पीछे छोड़ दिया। केपटाउन में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले विदेशी गेंदबाज इंग्लैंड के कोलिट ब्लाइथ रहे हैं, जिनके नाम चार टेस्ट में 25 विकेट हैं। इस तरह बुमराह ने तीसरी बार साउथ अफ्रीका के खिलाफ तीन विकेट हासिल किए। वहीं श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक एक बार टेस्ट में पाँच विकेट हासिल कर चुके हैं। टीम इंडिया ने केपटाउन टेस्ट मैच की पहली पारी में अफ्रीकी टीम को 55 रनों पर समेट दिया था। वहीं टीम इंडिया भी दूसरी पारी में महज एक सौ तिरपन रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी।